जिला कांगडग की सीमाबर्तिक शेत्रों में नशे के अवयत कारोबार वो उससे पिछले कुछ समय के भीतर हुए नशे की ओवरडोस की कारण मौतों का ग्राप लगातार बढ़ता रहा है। जिला के अनुमती के बाद ही बेचा जा सकेगा। ड्रग कंट्रोल विभाग कांगडग की अत्रिक्त ड्रग कंट्रोलर आशिश रैना ने इस धरब में सरकुलर जारी कर जिला के सभी दवा विक्रेताओं को निदेश चारी कर दिये हैं। सीमबर्तीक शेत्रों में यूज की हुई भारी मात्रा में इस रिंजे देखी गई हैं जिसका प्रयोग संभता नश्य के तौर पर लिए जाने वाले चिट्टे को पानी में घोल कर शरीर में इंजेक्शन के तौर पर देखा जा रहा है। अशिश रैना ने कहा कि अगर कोई दवाई विक्रेता अधिकरित परची के बिना सिरिंज बेस्ता हुआ पाया गया तो उसके विरुद कड़ी कारवाही अमल में लाए जाएगी। उन्होंने कहा कि सिंधरब में सभी ड्रग इंस्पेक्टरों को भी केमिस्ट दुकानों का और्चिक निरिक्शन करने की आदेश जारी कर दिये हैं। जिला कांगडा कैमिस्ट दंग के अध्यक्ष राजेश शर्मा ने कहा कि इंसुलीन सरिंज को परची परीना डॉक्टर के अनुमती के ना बेचने के बार में विभाग से अधेश प्रापत हुए हैं। उन्होंने कहा कि ये निशे के खिलाफ चेड़ी के मुहीम में विभाग की सराहनी पहल है। जी ऐसा है हमें अभी कुछ दिन पहले जो विभाग हमारे विभाग है उनसे ये अधेश मिले हैं कि आप जो भी इंसुलीन की स्रिंजिज हैं वो बिना प्रेश्यूशन के किसी भी कस्टामर को ना दे तो बहुत बड़ी है बात है हम भी ड्रग अधेश के साथ हैं इसलिए क्योंकि ये नशे के खिलाफ एक बहुत बड़ी मुहीम जो है ये भुभाग में जारी की है और हम इसका सेहो करते हैं मैं कैमिस्ट एसोशेशन की तरफ से और जिला कांगरा की एसोशेशन की तरफ से भी हम खौटी के साथ हैं और हमने भी अपने लेवल पे सभी को ये अग लड़के हैं या बच्चे हैं उनको बिना प्रेस्वेशन के स्रिंजिस ना दीदाए और हमारा एक ये भी कहना है कैमिस्ट भाईयों का कि फ्यूचर में इससे समंदित जो है वो डॉक्टर को नदेश्ट दिये जाएं ताकि जो भी इंसुलीन की प्रेस्वेशन डॉक्टर लिखते हैं उसके साथ ही इंसुलीन की स्रिंजिस भी लिखी जाए ताकि किसी भी मरीज को अथा इसकी जो कमी ना आए और ये इंसुलीन एक बहुत एमरिजेंसी ड्रॉग्स है जिसकी इंसुलीन बढ़ जाती है तो समय समय पर इंसुलीन का इंजेक्शन लेना पड़ता है और उनको स्रिंजिस की जरूरत पड़ती है तो ताकि इसकी किसी को प्रॉलम ना आए तो डॉक्टर को ये साथ में ही पर्ची पे लिख देनी चाहिए धन्यूराँ